संख्या पद्धति अर्थात नंबर सिस्टम। अध्ययन की सुविधाओं, सुविधा के लिए संख्याओं को कई समूहों में बांटा गया है। पहला समूह है प्राकृत संख्या या नेचुरल नंबर। ये शुरू होता है one two three dot dot dot. ये तीन डॉट का अर्थ है कि इसका अंत नहीं है, ये चलता जाएगा। दूसरा समूह है पूर्ण संख्या अर्थात होल नंबर। इसका संकेत है डब्लू और ये नेचुरल नंबर का संकेत था एन। यहाँ ये शुरू हो रहा है ज़ीरो से, zero one two three dot dot dot. यहाँ पर ध्यान देंगे, प्राकृत संख्या की सबसे छोटी संख्या है वन और पूर्ण संख्या की सबसे छोटी संख्या है ज़ीरो। हमारा तीसरा समूह हो रहा है पूर्णांक संख्याएँ, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं इंटीजर्स, और इसका संकेत है जेड। डॉट डॉट डॉट, अर्थात ये कहाँ से शुरू हो रहा है ये हमें भी नहीं मालूम है। Minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, dot dot dot. यहाँ आप गौर करेंगे बीच में ज़ीरो है और इसकी दाहिनी ओर धनात्मक संख्याएँ हैं वन टू थ्री, और ज़ीरो के बाईं ओर ऋणात्मक यानी निगेटिव संख्याएँ हैं। ज़ीरो के बाईं वाली जितनी भी संख्याएँ हैं इसको हम ऋणात्मक या निगेटिव नंबर्स इंटीजर्स कहते हैं, और दाहिनी ओर वाले को धनात्मक पूर्णांक या पॉजिटिव इंटीजर्स कहते हैं। और ये शून्य या ज़ीरो न तो धनात्मक है और न ऋणात्मक, यह एक स्पेशल नंबर, एक विशेष संख्या है। हमारा चौथा समूह यह है परिमेय संख्या इंग्लिश में इसे कहते हैं रैशनल नंबर और इसका संकेत है क्यू। इसमें ऋणात्मक और धनात्मक तो होते ही हैं, कुछ इस तरह की संख्याएँ भी होती हैं। पांचवा हमारा समूह है अपरिमेय संख्याएँ और इसे इंग्लिश में कहते हैं इररैशनल, इररैशनल नंबर और इसका संकेत है पी। इसमें इस तरह की होती हैं संख्याएँ root two, root three, root five, pi, zero point one, zero one one one, zero one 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 one, zero, इस तरह की संख्याएँ। छठा है वास्तविक संख्याएँ, इसे इंग्लिश में हम कहते हैं रियल नंबर और इसका संकेत है R. Minus three, minus seven by two, minus five by two, minus one, minus one by two, minus five by two, minus one, zero, one, root two, root three, three by two, इस तरह की संख्याएँ। आप गौर करें कि प्राकृत संख्या से बड़ा समूह है पूर्ण संख्या और उससे भी बड़ा है पूर्णांक संख्या, उससे बड़ा परिमेय संख्याएँ और इसके बाद ये है अपरिमेय संख्याएँ। परिमेय संख्याएँ और अपरिमेय संख्याएँ ये दोनों मिलकर बना है वास्तविक संख्या। ये जो ये सारी समूह वास्तविक संख्याएँ हैं, इन्हें हम संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं। अब कुछ दूसरी संख्याएँ भी हैं, हम इन्हें कहते हैं काल्पनिक संख्या।
काल्पनिक संख्या, और इंग्लिश में इमेजिनरी, इमेजिनरी नंबर। इसका संकेत है आई, और इसके उदाहरण हैं I, five I, three by two I, one point five I. काल्पनिक संख्या को हम संख्या रेखा पर निरूपित नहीं कर सकते हैं। एक और हमारा समूह है, वह है सम्मिश्र संख्याएँ, अर्थात कॉम्प्लेक्स नंबर्स, और इसका संकेत है सी। इसमें इस तरह की संख्याएँ होते हैं, two plus three I, two minus three I, five plus three I, six minus two I, इस तरह की। तो हम लोग देख रहे हैं कि अध्ययन की सुविधा से सारी संख्याओं को हम लोग कई समूहों में बांटते हैं, जिसमें सबसे पहला हमारा हो गया प्राकृत संख्या, और इसकी शुरुआत होती है वन से, अर्थात सबसे छोटी प्राकृत संख्या वन है। अब इस प्राकृत संख्या के समूह में हम एक संख्या और मिला दें तो वह बन जाता है पूर्ण संख्या, और वह संख्या जो हम मिला रहे हैं वो है शून्य या जीरो। अब इसके बाद तीसरा आ गया हमारा पूर्ण संख्या या इंटीजर्स। इसमें धनात्मक संख्याएँ, ऋणात्मक संख्याएँ और शून्य होता है। चौथा जो था, फिर से मैं दोहरा रहा हूं, वो है परिमेय संख्याएँ या रैशनल नंबर्स। इसमें पूर्णांक संख्याएँ तो होती ही हैं, इसके साथ साथ पी बाई क्यू फॉर्म में की जो संख्याएँ होती हैं इस तरह से, जिसमें अंश और हर होता है, वो भी होती है। अब एक अगला जो था वो था परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, सॉरी अपरिमेय संख्याएँ। ये संख्याएँ इस तरह से होती हैं, root two, root three, root five, pi, zero point one zero one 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 zero one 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 zero, है ना, इस तरह की संख्याएँ हैं। अब ये जो पाँचों तरह की संख्याएँ हैं, इन सभी को मिलाकर जो हमारा समूह बनता है वो है वास्तविक संख्या, रियल नंबर। रियल नंबर हम इसलिए कहते हैं कि ये इन संख्याओं को हम संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं।
कई बार हमको ज़रूरत, हमें ज़रूरत पड़ता है आ, कुछ ऐसे संख्याओं की जो रियल रियल नंबर नहीं होती हैं। उनका उनका नाम दिया गया है काल्पनिक संख्या। बाद में इसे हम फिर से विस्तार से अलग से बताया जाएगा। इसमें इस तरह के उदाहरण होते हैं i five i three by two i one point five i. अब जो अगला था सम्मिश्र संख्या कॉम्प्लेक्स नंबर इसमें two plus three i two minus three i इस तरह की संख्याएँ होती है। तो ये हमारा आज का जो लेसन था वो सिर्फ Introduction है संख्या पद्धति का। अगली कक्षा में हम एक एक करके फिर उसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे।